हाय दोस्तों, नमस्कार। मैं आपका दोस्त महेंद्र सिंह स्वागत करता हूं दोस्तों mukesh mahendra education channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे दोस्तों letter ki fix laine। तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहने वाला है दोस्तों, क्योंकि बहुत सारे दोस्त कमेंट कर रहे थे कि भैया आप letter के जो है fix laine हैं वो बता दीजिएगा दोस्तों। तो बिल्कुल दोस्तों मैं आपके सामने letter ki fix laine लेकर आया हूँ। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहने वाला है, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो को आपको एंड तक ज़रूर देखना है और जो भी दोस्त चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों, ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को समय समय पर मिलती रहे। चलो दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले ये जो letter है दोस्तों, ये बहुत सारे दोस्त कमेंट कर रहे थे, इसलिए ये मैंने बनाया है। तो बिल्कुल आपके इस वीडियो के अंदर दोस्तों आपके छः नंबर पक्के हो जाएंगे दोस्तों, कोई काट नहीं सकता। क्योंकि दोस्तों बिल्कुल बहुत सारे दोस्त कमज़ोर है इंग्लिश के अंदर, तो वो कह रहे थे कि भैया letter को हम कैसे लिखें। तो बिल्कुल दोस्तों कोई भी letter आए तो उसकी मैं fix laine बताऊंगा दोस्तों इस वीडियो के अंदर, ठीक है। कोई भी letter आ जाए तो ये लाइनें आप रट्टा लगा लेना और उसके अंदर लिख देना, बिल्कुल आपके छः नंबर आ जाएंगे दोस्तों, ठीक है। तो बिल्कुल इस letter को आपको अच्छे से याद कर लेना है, ठीक है, अच्छे से रटा लगा लेना है, बिल्कुल छोटा सा है, ज़्यादा बड़ा नहीं है। तो मैं शुरुआत में आपको ये बताना चाहता हूँ कि आप सभी को ये तो पता होगा कि जो letter हैं वो दो प्रकार का होता है, ठीक है। Letter दो प्रकार का होता है, एक तो होता है फॉर्मल letter, एक तो होता है फॉर्मल letter और एक होता है इनफॉर्मल letter, ठीक है। फॉर्मल letter वो होता है दोस्तों जिसमें क्या होता है कि अपनी समस्या को लेकर हम जो letter लिखते हैं अधिकारियों को, ठीक है, समस्याओं को लेकर जो अपने अपनी समस्याओं को लेकर अधिकारियों को जो पत्र लिखते हैं वो तो होता है फॉर्मल letter. और इनफॉर्मल letter जो वो ये वो letter होता है जिसमें क्या होता है अपने माता पिता, सगे संबंधी, भाई बहन, ठीक है, इसमें अपनी पर्सनल बात को लेकर हम letter, पत्र लिखते हैं, तो वो होता है इनफॉर्मल letter. तो ये तो वैसे आपको पता है, क्या याद करें, जो मेन बात है वही उसी बात पर हम चर्चा करते हैं, ठीक है। चलो कोई बात नहीं, हम स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है, जैसे यहाँ पर कोने में आपको ये नज़र आ रहे हैं चार बिंदु, एक तो आ रहा है पोस्टमैन, एक स्वीपर, एक लाइब्रेरियन, एक पियोन। तो ये क्या है, तो दोस्तों ये है दोस्तों अगर क्वेश्चन में कोई भी यानी कि पोस्टमैन के बारे में आ जाए तो ये letter दोस्तों लिखा जाएगा उनके बारे में, ठीक है। स्वीपर आ जाए, लाइब्रेरियन आ जाए, पियोन आ जाए, यानी चारों में से कोई भी नाम letter में दिखाई दे तो ये letter आप लिख देंगे दोस्तों तो बिल्कुल आपके छः नंबर पक्के हैं दोस्तों। अगर इन चारों में से कोई नाम नहीं आया, अगर आप फिर भी आप ये लिख देते हैं तो भी आपके नंबर आ जाएंगे दोस्तों। लेकिन मेरे कहने का मतलब ये है कि इनमें जो ये लाइनें, चारों में लाइनें जो ये फिक्स बैठती हैं, ठीक है। तो इसीलिए दोस्तों इस letter को आप अच्छे से याद कर लीजिएगा दोस्तों, और एग्जाम में कई बार इन्हीं में से पूछा जाता है, ठीक है। आप इसको अच्छी तरीके से रटा लगा लेना। अगर दोस्तों कोई भी letter आ जाए आप ये लाइनें लिख देते हैं तो बिल्कुल आपके पूरे नंबर आएंगे दोस्तों, ठीक है।
तो एक बार दोस्तों लिखने का भी एक तरीका भी होना चाहिए दोस्तों। लिखने का तरीका ऐसे होना चाहिए जैसे आपको जो क्वेश्चन में दे रखा होगा, जैसे इस तरीके से कोई भी क्वेश्चन आएगा तो क्वेश्चन आएगा दोस्तों, तो आपको करना क्या है, जैसे क्वेश्चन नंबर जो भी आया है तो आपको करना क्या है, जैसे ऐसे लिखना है कि आंसर टू क्वेश्चन नंबर, फिर कोष्टक बनना इस तरीके से, ठीक है। कॉपी के अंदर आपको लिखना है आंसर टू क्वेश्चन नंबर, यानी कि जो लेटर का कौन सा क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है, दूसरा क्वेश्चन है, तीसरा क्वेश्चन है, चौथा क्वेश्चन है, पांचवा क्वेश्चन है, वो आपको लिखना है यहाँ पर, ठीक है। मान लिया जाए पांचवा क्वेश्चन है तो आपने लिख दिया कोष्टक में पांचवा question, answer answer to question number जो भी है पांचवा, तो वो लिख दिया। अब लेटर में क्या है कि सबसे पहले आपको एड्रेस लिखना होता है दोस्तों, ठीक है। और एड्रेस आपको लिखना है, एड्रेस में तो कोई प्रॉब्लम है ही नहीं दोस्तों, एड्रेस तो साफ साफ अपने जो है अपने प्रश्न में दे रखा होता है, क्वेश्चन में दे रखा होता है, ठीक है। अब एड्रेस में यही दे रखा होगा, जैसे कोई भी नाम दे रखा होता है, जैसे श्री रामनगर, रामनगर कॉलोनी नंबर छः, इस तरीके से जो भी क्वेश्चन में दे रखा होगा तो वो सबसे पहले आपको लिखना है, ठीक है, यानी पता लिखना है सबसे पहले। फिर यहाँ पर डेट लिखनी है, जो भी डेट है वो आपको लिखनी है, जैसे छः दिसंबर जो भी है दो हज़ार सत्रह है अठारह जो भी उस क्वेश्चन में दे रखी होगी तो वो आपको लिखना है। ये दो चीज़ें लिखने के बाद दोस्तों अब शुरू होती है दोस्तों रट्टा लगाने की बातें, ठीक है। ये जो लाइनें आपको नज़र आ रही हैं ये बिल्कुल fix line है दोस्तों, इनको अच्छी तरीके से आपको रट्टा लगा लेनी है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको लिखना है कि डियर सर या मैडम। देखो क्वेश्चन में जो दे रखा होगा, जैसे सर है तो सर है, मैडम है तो मैडम, तो ठीक है आप लिख देना दोनों में से, दोनों लिख देना आप इस तरीके से डियर सर या मैडम, ठीक है। फिर यहाँ पर नीचे से ये लाइन जो है वो छोड़ देना, खाली छोड़ देना। फिर आगे फिर यहाँ से स्टार्ट होना है with with most respectfully I want to bring your kind notice about the bad behaviour of the Khalistan of our Khalistan, he is a labour. तो दोस्तों ये खालिस्तान मैंने क्यों छोड़ी, देखो मैंने खालिस्तान इसलिए छोड़ी क्योंकि ये देखो चार में से कोई भी आ जाए, मान लिया जाए पोस्टमैन के बारे में आ जाए, ठीक है, तो पोस्टमैन के बारे में आ जाए तो आप लिखेंगे द पोस्टमैन, ठीक है। पोस्टमैन के आ जाए, पोस्टमैन के बारे में आ जाए तो लिखेंगे द पोस्टमैन, या फिर स्वीपर के बारे में आ जाए तो लिखना द स्वीपर, पियोन के बारे में आ जाए तो द पियोन, ठीक है, इस जगह पियोन, स्वीपर, लाइब्रेरियन जो भी है वो आ जाए तो वो आपको यहाँ पर लिखना है, ठीक है। देखो आप ये तो समझ गए होंगे दोस्तों, पोस्टमैन, पोस्टमैन तो आप सभी जानते हैं, ठीक है, जानते हैं। और स्वीपर यानी जो सफाई कर्मी होता है, और लाइब्रेरियन जो वो अपने पुस्तकालय जो अध्यक्ष होता है वो लाइब्रेरियन, और पियोन के बारे में तो आप जानते हैं कि आपके स्कूल का जो चपरासी होता है उसको बोलते हैं पियोन, ठीक है, तो वो आपको यहाँ लिखना है। फिर ऑफ our Khalistan, यहाँ पर स्कूल है तो स्कूल है और कॉलेज है तो कॉलेज है, वो आपको यहाँ पर लिखना है, ठीक है। He is a labour.
He is a labour, labour मतलब कामचोर है। He is not sincere to his duty, he often drink, ठीक है, he often drink wine and abuse, he always seems to be irritated whenever, ठीक है, something, something is asked he replied hurriedly, he is a really a big health headache to us, us if we complain, if we complain against him he threats. ये आपको लिखनी है दोस्तों, ये प्रमुख जो लाइनें हैं इनको आपको अच्छी तरीके से रट्टा लगा लेनी है, ठीक है। तो यहाँ से, यहाँ से स्टार्ट होना है दोस्तों आपको, यहाँ से, तो ये लाइनें प्रमुख आपको रट्टा लगा लेनी है, ठीक है। यहाँ से, यहाँ तक रट्टा लगा लीजिएगा। यहाँ तक रट्टा लगाने के बाद दोस्तों आपको देखो इसी के नीचे शुरू होना है इस तरीके से, मैंने थोड़ा यहाँ आगे लिख दिया है, यहाँ से शुरू होना है, लिखना है दोस्तों आपको ये प्रमुख लाइन है। जैसे अंत में ये अलग ही अलग ही लिखनी है दोस्तों, एक लाइन छोड़ देना आप यहाँ से। Therefore, therefore I request you to take an action immediately in this matter, ठीक है, ये लिख देना दोस्तों यहाँ तक। फिर आपको नीचे लिखना थैंक्स, यानी थैंक्स, या फिर आप लिख सकते हैं थैंक यू, ठीक है। और योवर जो भी क्वेश्चन में जो नाम दे रखा होगा, जैसे रतन है तो रतन, श्याम है तो श्याम, मोहन है तो मोहन, सोवन है तो सोवन, जो भी, जो भी क्वेश्चन में नाम दिया होगा वो आपको लिखना है। या क्वेश्चन में कोई नाम नहीं है तो आप लिखेंगे योवर एक्स वाई जेड जो भी है, ठीक है। इस तरीके से दोस्तों आपको लेटर लिखना है और ये मैंने बताई है letter ki fix laine है। आपको वीडियो मेरे हिसाब से बहुत ही अच्छा लगा होगा दोस्तों, तो वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक ज़रूर करना है। एक बार फिर आप देख सकते हैं दोस्तों अच्छे तरीके से, ठीक है। मैं वापस बता देता हूँ, देख सकते हैं, ठीक है। तो अपने अपने दोस्तों के बीच इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों की मदद हो जाएगी दोस्तों, ठीक है। मुझे पता है दोस्तों बहुत सारे दोस्तों की इंग्लिश वीक है, ठीक है। वीडियो को अपने दोस्तों के बीच ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें दोस्तों, और चैनल पर जो भी दोस्त नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को समय समय पर मिलती रहे, ठीक है। लाइक करना है, शेयर करना है और सब्सक्राइब करना है। चलो दोस्तों, दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, थैंक यू।